हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading। एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके partner आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं फरवरी 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि फरवरी 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये Valentine Special है, तो इस मंथ के लिए 3 पाइल्स की जगह मेरे पास 4 पाइल्स हैं। और फर्स्ट पाइल में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज़ होंगी, सेकंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके partner की क्या एनर्जीज़ होंगी, एंड थर्ड पाइल में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। और देखिए, फोर्थ पाइल को जैसे कि आप लोग पढ़ पा रहे होंगे, हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है। तो आपके partner की क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं, फीलिंग्स हैं, या फिर वो क्या आपको कहना चाहते हैं जो कि नहीं कह रहे हैं, इन्हीं सब चीज़ों को हम फोर्थ पाइल में देखेंगे और इसको हम रीडिंग के बाद में रीड करेंगे। तो सबसे पहले Aries, आपकी एनर्जीज चेक कर लेते हैं। और देखिए, आपके लिए यहाँ पर ओरेकल से स्वीटनेस, टाइम एंड पैशन के कार्ड्स हैं। राइडर वेट से आप लोगों के लिए 4 of cups, 4 of wands and 6 of cups reverse के कार्ड्स हैं। तो देखिए, 6 ऑफ कप्स का कार्ड कहीं टैरो में पास्ट की बात करता है और ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई रिलेशनशिप, पास्ट का कोई इंसान आपकी लाइफ में फरवरी स्टार्टिंग में या फरवरी मंथ में आ रहा है, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पास्ट के किसी रिलेशनशिप पे, पास्ट के किसी इंसान पे, पास्ट के किसी इवेंट सिचुएशन पे आप बहुत फोकस कर रहे हैं, पास्ट की मेमोरीज़ में आप बहुत ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि करंट रिलेशनशिप के लिए ही काफ़ी एक लव केयर आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए, जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, कहीं डीपर लेवल के लिए पैशन का कार्ड कहता है कि बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट आप फील कर रहे हैं, आप हाई एनर्जी लेवल्स में रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए, कहीं मिड ऑफ फरवरी के लिए 4 ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट की बात करता है। तो देखिए यही एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट कहीं मिड फरवरी तक भी जाता हुआ दिख रहा है। और फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कंपेनियनशिप की बात करता है, टुगेदरनेस की बात करता है, ज़्यादा इंटरैक्ट करने की बात करता है, ज़्यादा बातचीत करने की बात करता है, change of place, change of location की भी बात करता है। और देखिए यही सब चीज़ें या तो हो रही हैं या आप चाह रहे हैं। और <clears throat> देखिए कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप अपने partner के साथ वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं या फिर उनको आप ऑफ़र कर रहे हैं कि भाई कहीं घूमने चलते हैं। और देखिए जो भी अगेन सरफेस लेवल पे हो रहा है, कहीं डीपर लेवल के लिए टाइम का कार्ड कहता है कि टाइम बहुत बड़ा एक फैक्टर रह सकता है। और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पर भी देखिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई टाइम बहुत कम है और जो भी अगेन टाइम है उसका आप बेस्ट you know utilise करना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप वेकेशन पे जाना चाहते हैं, फ़न मज़ा मस्ती चाहते हैं, लेकिन टाइम नहीं है। कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन आप ये सब चीज़ें चाह रहे हैं लेकिन आप यूनिवर्स पे छोड़ रहे हैं कि जब डिवाइन टाइमिंग सूटेबल होगा तब अपने आप ही ये सब चीज़ें हो जाएंगी। और देखिए कहीं एंड फरवरी के लिए यहाँ पे four of cups and sweetness के कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे आप बहुत एक बोर्डम, बहुत एक मोनोटोनस सी एनर्जीज महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे देखिए सब कुछ आपके आसपास ठीक ठाक है, बढ़िया है, लेकिन फिर भी किसी चीज़ को आप इंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, फिर भी आप इमोशनली लो रहते हुए दिख रहे हैं, फिर भी कहीं अगेन मैं कहूँगी आप हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए स्वीटनेस का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ लोगों के लिए गाइडेंस हो सकती है और कुछ लोग हो सकता है कि ऐसी ही एनर्जीज में हैं। तो देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है patience is now required, relax and enjoy the sweetness of life, let the universe take care of the details. तो देखिए अगर ये यूनिवर्स की तरफ से मैसेज है तो बहुत ही क्लियरली you know आपको यूनिवर्स कह रहे हैं कि आप प्लीज़ थोड़ा सा कॉन्शियस एफर्ट करें, कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ चीज़ों को एंजॉय करें, आप थोड़ा सा अपने आप को चीज़ों में इन्वॉल्व करें, आप बैक सीट में ना जाएं, या फिर जो एक बोर्डम, मोनोटनस एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं इसमें से कैसे आप बाहर निकल सकते हैं, आप उस पे ही फोकस करें। कॉन्शियसली अगेन मैं बोलूँगी कि आप फन, मज़ा, मस्ती अपनी लाइफ में ऐड करें। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि सरफेस लेवल पे ज़रूर आप एक बोर्डम महसूस कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन आप सब्र रख रहे हैं, आप पेशेंस रख रहे हैं, आप किसी भी चीज़ के लिए इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, आप किसी भी चीज़ के लिए जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं। और देखिए टाइम का कार्ड भी कहीं यही चीज़ कहता है कि आप डिवाइन टाइमिंग को आप डिवाइन टाइमिंग पे ज़्यादा फेथ करते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Aries आप लोगों के लिए फरवरी 2022 की एनर्जीज़। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आपके partner की क्या एनर्जीज़ रहेंगी। तो आपके partner के लिए देखिए ओरेकल से missing you, synchronicity and sign and fondness के कार्ड्स हैं। राइडर वेट से lovers, sun and two of pentacles के कार्ड्स हैं। तो देखिए सबसे पहले कार्ड्स यहाँ पे fondness and two of pentacles हैं और फॉन्डनेस का कार्ड कहता है gently honour the soft feelings between you, don't rush right now. तो देखिए डीपर लेवल पे बहुत एक प्यार, मोहब्बत या फिर अफेक्शन आपके लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल पे बहुत श्योर चीज़ों को लेकर नहीं हो पा रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि बहुत उनकी एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज़ हैं, बहुत चीज़ों को लेकर इन एंड आउट होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है तो सब Aries के partner के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ Aries के partner के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ कोई डिसीजन, कोई चॉइस उनको लेना है और कहीं वो टू माइंड्स में हैं, एक चीज़ पे टिक नहीं पा रहे हैं, एक चीज़ से रिलेटेड डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। कुछ Aries के partner के लिए हो सकता है कि किसी दिन आपको लगता है कि भाई वो टोटली इस रिलेशनशिप में हैं, यानी कि आपके लिए बहुत प्यार मोहब्बत महसूस करते हैं, और किसी दिन आपको लगता है कि उनको कोई अटैचमेंट ही नहीं है, उनके मन में कोई फीलिंग्स ही नहीं है, और कहीं देखिए लिटरली कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि वो गायब हो जाते हैं। कुछ Aries के partner के लिए हो सकता है कि वो एक से ज़्यादा चीज़ें कर रहे हैं और उसी में ही एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। तो देखिए जो भी हो Aries, कुछ टाइम से या फिर फरवरी स्टार्टिंग में बहुत एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज उनकी तरफ से दिख रही हैं, बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन या इन एंड आउट वो होते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए जो भी फरवरी स्टार्टिंग में है, कहीं मिड फरवरी के लिए sun and synchronicity and signs के कार्ड्स कहते हैं। सरफेस लेवल पे Aries आपको लगेगा कि अब वो बिल्कुल क्लियर हो गए हैं और वो 100% श्योर हैं वो क्या चाहते हैं इस रिलेशनशिप से अपनी लाइफ के लिए, और बहुत कॉन्फिडेंटली वो चीज़ों को डील भी करते हुए दिख रहे हैं। एक हैप्पीनेस, एक जॉय रहती हुई दिख रही है, हर चीज़ को वो एंजॉय कर रहे हैं, पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए सिंक्रोनिसिटी एंड साइन का कार्ड कहता है align to your desires, notice sign and symbols for validation. वो अभी भी मन ही मन साइंस और सिंबल्स देख रहे हैं और ज़्यादा वैलिडेशन चाहते हैं और ज़्यादा कंफर्मेशन चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले, या फिर नटशेल में मैं कह सकती हूँ कि और श्योर होना चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले। और देखिए एंड फरवरी के लिए यहाँ पे लवर्स एंड मिसिंग यू के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत एक यू नो अगेन प्यार मोहब्बत वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं।
उनको ऐसा लग सकता है कि आप ही उनके सोलमेट हैं और बहुत एक डीप कनेक्शन, बहुत एक इंटेंस इमोशंस और फीलिंग्स आपके लिए महसूस कर रहे हैं। वो फिज़िकल कनेक्ट, फिज़िकल इंटीमेसी भी चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए मिसिंग यू का कार्ड्स कार्ड कहता है कि जब भी भी आप उनके पास नहीं होते वो आपको बहुत मिस करते हैं, बहुत ज़्यादा you know emotional होते हैं, सेंटिमेंटल होते हैं। तो ये था Aries आपके partner की फीलिंग्स। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी मंथ के लिए आप लोगों के लिए ओरेकल से ट्रायंगल, फ्रीडम एंड लस्ट के कार्ड्स हैं। राइडर वैट से page of swords reverse, four of pentacles reverse and ace of wands के भी कार्ड्स हैं। तो देखिए फरवरी स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे lust and ace of wands के कार्ड्स कहते हैं कि इस रिलेशनशिप में एक फिजिकल अट्रैक्शन, फिजिकल कनेक्ट ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए आप दोनों की या फिर आप दोनों में से किसी एक की एनर्जीज हो सकती हैं। और देखिए आपके partner के लिए तो लवर्स के कार्ड में हमने देखा भी था कि एक फिजिकल अट्रैक्शन आपके partner आपके लिए महसूस कर रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि या तो उनकी एनर्जीज़ हैं या फिर आप दोनों की एनर्जीज़ हैं, जहाँ पे फिजिकल इंटीमेसी भी किसी लेवल पे आप दोनों चाहते हुए दिख रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, या फिर इन जनरल ही एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए एसेस टैरो में नई बिगनिंग की बात करते हैं तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि रिलेशनशिप में ही नई बिगनिंग हो रही है, यानी कि पुराने रिलेशनशिप में नए तरीके से चीज़ें शुरू हो रही हैं। और कुछ Aries के लिए हो सकता है कि कोई नया रिलेशनशिप भी आपकी लाइफ में आ रहा है जिसके लिए एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन आप महसूस कर रहे हैं। नहीं तो फिर से मैं कहूँगी कि करंट रिलेशनशिप में भी नए तरीके से चीज़ें शुरू होती हुई दिख रही हैं। और देखिए यहाँ पे four of pentacles reverse and freedom के कार्ड्स कहते हैं कि पीछे किसी भी चीज़ को आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, कहीं you know बहुत ही क्लिंगिंग वाली एनर्जीज थी, उनको भी कहीं मिड फरवरी में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक let go करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए पुरानी कोई बात हो सकती है, इमोशन फीलिंग हो सकती है, कुछ लोगों के लिए आदत हो सकती है, और कुछ Aries या फिर उनके partner के लिए हो सकता है कि आप लोग अपनी फीलिंग्स ही नहीं अच्छे से एक्सप्रेस कर रहे थे, कहीं you know खुल के इस रिलेशनशिप में नहीं आ रहे थे, कहीं किसी चीज़ को सप्रेस कर रहे थे या फिर you know back seat ले रहे थे। तो कोई भी चीज़ हो सकती है अगेन जिसको बहुत टाइटली पकड़ के बैठे हुए थे। और कुछ Aries के लिए यहाँ पे ये रिलेशनशिप भी हो सकता है, उसको भी किसी लेवल पे आप let go करते हुए दिख रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी आपके partner की भी एनर्जीज हो सकती हैं। और देखिए जब भी भी हम किसी भी चीज़ को let go करते हैं तो बहुत एक लिबरेटेड वाली फीलिंग हमें होती है, एक फ्रीडम, एक you know आज़ादी सी हम महसूस करते हैं और वही कहीं you know आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फिर से कुछ लोगों के लिए यहाँ पे गुस्सा हो सकता है जिसको आप पकड़ के बैठे हुए थे, और जैसे ही आप अपने गुस्से का वेंट आउट करेंगे तो आप जाहिर सी बात है लाइट फील करेंगे, या फिर अगर आपके मन में बहुत प्यार भी है उसको भी आप सप्रेस कर रहे हैं तो भी एक परेशानी सी होती है, आप अच्छा नहीं फील करते हैं। और जब आप सामने वाले को अपना प्यार भी जाहिर करते हैं तब भी बड़ी लाइट सी फीलिंग होती है। तो देखिए ये दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहीं यहाँ पे कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको टाइटली पकड़ के बैठे हुए थे उसको लेट गो कर रहे हैं और उसकी वजह से एक फ्रीडम, एक लिबरेशन इस रिलेशनशिप में रहती हुई दिख रही है। और देखिए जो भी मिड फरवरी के लिए हो रहा है, कहीं एंड फरवरी के लिए ट्रायंगल का कार्ड कहता है अ थर्ड एनर्जी और person disrupts this love situation. तो कोई तीसरा इंसान इस रिलेशनशिप में आ सकता है जिसकी वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं। और देखिए तीसरा इंसान ज़रूरी नहीं है कि you know कोई ऐसा इंसान है जिसकी तरफ आप या आपके पार्टनर अट्रैक्ट हो रहे हैं, यानी कि लव ट्रायंगल है। यहाँ पे तीसरा इंसान कोई भी हो सकता है। Aries आपका कोई ख़ास फ्रेंड हो सकता है, या फिर आपका कोई फैमिली मेम्बर हो सकता है, या फिर आपके पार्टनर की तरफ से कोई उनका लव्ड वन हो सकता है जिसकी वजह से इस रिलेशनशिप में किसी लेवल पे इश्यूज़ और मसले आ रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको हमेशा बोला है कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है और यहाँ पे आप इस चीज़ से गाइडेंस लेके अपने रिलेशनशिप को इम्प्रूव भी कर सकते हैं, यानी कि आप तीसरे इंसान को ना अलाउ करें अपने रिलेशनशिप को ख़राब करने के लिए। और देखिए कहीं पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड भी ट्रायंगल वाली एनर्जीज़ को ही और कंफर्म करता है। कहीं पेज ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड इरिटेशन की बात करता है, फ्रस्ट्रेशन की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी Aries कि अगर आपने तीसरे इंसान को अलाउ किया इस रिलेशनशिप को ख़राब करने के लिए तो फिर इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन आप दोनों ही अपने अपने लेवल्स में महसूस करते हुए दिख रहे हैं, या फिर इस रिलेशनशिप में इश्यूज़ और मसले आ सकते हैं। तो ये था Aries आप लोगों के लिए फरवरी 2022 की you know reading. और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर सीक्रेटली आपके लिए क्या महसूस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है पास्ट मेमोरीज कनेक्ट अस। और यहाँ पे कुछ Aries के पार्टनर हो सकता है कि पास्ट लाइफ की बात कर रहे हैं, उनको ऐसे लगता है कि कोई तो आप दोनों का पिछले जन्म का नाता है। और कुछ Aries के लिए हो सकता है कि उनके पार्टनर महसूस करते हैं कि जो भी उन्होंने पीछे आपके साथ पल बिताए हैं वो हमेशा ही उनके दिल, दिमाग, जहन में रहते हैं और वो कभी भी उन मेमोरीज़ को नहीं भूल सकते हैं और ये मेमोरीज़ हमेशा ही उनको आपसे कनेक्टेड रखेंगी। और देखिए कहीं डिस्टेंस इज़ नो बैरियर का कार्ड भी सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करता है। ये कार्ड कहता है कि Aries आपके पार्टनर को लगता है कि चाहे आप उनके पास रहें, चाहे आप उनसे दूर रहें, या मैं कह सकती हूँ कि जितनी भी दूरी आप दोनों के बीच में आ जाए, उनके मन में उतनी ही मोहब्बत, उतना ही प्यार आपके लिए रहेगा। कभी भी दूरी इस प्यार को, इस मोहब्बत को ख़त्म नहीं कर सकती या फिर कम नहीं कर सकती। और देखिए, I see my future with you का कार्ड कहता है कि वो हरदम ही आपको अपनी लाइफ में चाहते हैं, या मैं कह सकती हूँ कि वो हमेशा के लिए आपको अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं। वो आपके साथ अपना फ्यूचर देखते हैं, कहीं वो आपको ही अपना पार्टनर फ्यूचर में भी देखते हैं और फ्यूचर के लिए चाहते भी हैं। तो ये था Aries आप लोगों के लिए February 2022 की लव रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।